Hello friends, welcome to my channel Sweety Godara. तो फ्रेंड्स, आज हम सर्दियों के मौसम में खाएंगे OREO वनीला आइसक्रीम। तो फ्रेंड्स, ये बनाना बहुत ही सिंपल है, मैंने बहुत कम सामान से बनाई है OREO वनीला आइसक्रीम। यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने ली है मलाई, जो घर पे दूध की मलाई होती है, एक बोल छोटे में मलाई हमारी, और यहाँ पर मिल्क पाउडर और ये दो से तीन चम्मच कॉर्नफ्लावर और टेस्ट अनुसार चीनी और वनीला एसेंस। तो फ्रेंड्स, बनाना बहुत ही सिंपल है और आसान है। और साथ में लिया है मैंने छोटा पैकेट oreo बिस्कुट, जो कि बच्चों को बहुत पसंद है। तो फ्रेंड्स, बनाना स्टार्ट करते हैं अपनी आइसक्रीम। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, जितने भी दूध की आइसक्रीम बनानी है, मैंने एक किलो दूध लिया था। तो फ्रेंड्स, एक किलो दूध को मैंने कढ़ाई में डाल दिया था और उसमें से, उसी दूध में से अभी गैस को ऑन नहीं किया था, मैंने दो से तीन चम्मच एक छोटे बोल में निकाल दिया था। ये प्रोसेस करने इसलिए ज़रूरी था क्योंकि जो कॉर्नफ्लावर है और मिल्क पाउडर है उसको हम साइड में अलग से मिला लेंगे ताकि जो सारा हमारा दूध है उसके अंदर गुठलियाँ नहीं पड़ेंगी। ऐसा करने से हमारी जो आइसक्रीम है बहुत ही जल्दी बन जाएगी। और ये देखिए, फिर मैंने गैस को ऑन कर दिया था, जैसा कि आपको दिख रहा है। तो हमारा जो दूध है वो बिल्कुल उबल चुका था, उसके अंदर एक उबाल आ चुका है। और अब जो ये हमने दूध में अपना मिल्क पाउडर और कॉर्नफ्लावर मिलाया था, इस उबलते हुए दूध में इस मिक्सचर को डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, देखते रहना, कोई भी चीज़ स्किप मत करना। ये बनानी बहुत ही आसान है और टेस्टी लगती है वनीला आइसक्रीम। और इस स्टेज पर आने के बाद मैंने यहाँ पर इसके अंदर चीनी डाल ली है। चीनी अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं, पर आइसक्रीम है तो चीनी अच्छी ज़्यादा क्वांटिटी में अच्छी लगेगी। तो फ्रेंड्स, दूध उबल चुका था। उसके बाद मैंने यहाँ पर वनीला एसेंस जो है मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल चुका था, दो बार मैंने उसको दो ड्रॉप करके इसमें डाल दिया है। आप उसको अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कलर के हिसाब से भी कर सकते हैं, बट दो ड्रॉप दो बार करके मैंने डाला था, इतनी ही क्वांटिटी उसकी बहुत थी। तो फ्रेंड्स, एक किलो दूध था, जब उसका आधा किलो दूध रह जाएगा तो हम गैस को बंद कर देंगे। और अब क्या करना था, अब इसको ठंडा करने के बाद जिसमें हमें, जिस बर्तन में हमें इस आइसक्रीम को जमाना है उसमें डालकर अपने मिक्सचर को और ऊपर से फॉइल लगाकर दो चार घंटे के लिए फ्रिज में रख दो। ये कम स्टेज जैसे आधी आइसक्रीम बनती है, हमें इस स्टेज पर उसको निकालना है।
तो फ्रेंड्स उसके बाद क्या करना है, आप बोलोगे क्या कर रहे हैं। अब हमें जो करना है, जो आइसक्रीम है, जो हमारी आधी आइसक्रीम बन चुकी थी, उसे मिक्सी के जार में डालकर दोबारा से ग्राइंड करना है, या फिर अगर आपके पास ग्राइंडर मशीन है उससे कर सकते हैं, मिक्सी में नहीं करना तो। और इस स्टेज पर आकर जो हमारी क्रीम थी मलाई वाली, उसको इसके अंदर मिलाना है और फिर से इसका पेस्ट स्मूथ सा बनाना है। ये देखिए जैसा मैंने बोला था वैसा पेस्ट ये बन गया है। और अब क्या करना है, जो oreo बिस्कुट थे आप ऐसे भी डाल सकते हैं, oreo biscuit के उसको चूरा जो होता है उसका चूरा बनाकर भी डाल सकते हैं, आप जैसे चाहो वैसे यहाँ पर डाल सकते हैं। और उसके बाद मैंने क्या किया है, थोड़ा-थोड़ा इसको एक चम्मच की हेल्प से मिला दिया है। तो फ्रेंड्स दिखने में तो ये आइसक्रीम टेस्टी बनी ही थी, सचमुच खाने में भी बहुत ही टेस्टी बनी थी। ये oreo की वनीला आइसक्रीम है, आप ज़रूर घर में ट्राई करना। और सर्दियों में जो आइसक्रीम खाने का मज़ा है वो गर्मियों में भी नहीं आता है। फ्रेंड्स मैंने क्या किया, थोड़ा सा मिक्सचर डाला, फिर oreo की फिलिंग की, फिर थोड़ा सा मिक्सचर डाला, फिर oreo की फिलिंग करी और अब लास्ट में क्या किया है, फॉइल लेकर उसको अच्छे से कवर कर दिया है। तो फ्रेंड्स अब की बार जो हमें दो तीन घंटे आइसक्रीम नहीं जमानी, हाफ अब की बार हमें फुल फ्रिज में जमानी है, कंप्लीट नाइट के लिए जमानी है। उसके बाद देखते हैं कैसी आइसक्रीम बन गई। तो हमारी रात हो चुकी है और ये देखिए बन चुकी है हमारी ठंडी ठंडी OREO VANILLA ICE CREAM। तो फ्रेंड्स आप अपने हिसाब से सर्व कर सकते हैं। ये दिखने में बहुत ही स्मूथ और टेस्टी बनकर तैयार हो चुकी थी। कंप्लीट नाइट थी तो ये बहुत अच्छे से देखो ये कितनी सॉफ्ट बनकर तैयार हो चुकी है। तो फ्रेंड्स खाने में भी ये उतनी ही टेस्टी है, दिखने में जितनी लग रही है। तो आ गया ना सबके मुंह में पानी। तो फ्रेंड्स अगर आप लोगों को मेरी ये रेसिपी अच्छी लगती है तो क्या करना है, लाइक comment और शेयर करना है, ताकि मेरी जितनी भी रेसिपी आए उनको अच्छे अच्छे आप comment कर सको। और अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को प्रेस करना भी ना भूलें। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नई रेसिपी के साथ। Bye bye, till then.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me.